हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ। ਜੇ ਆ ਹੀ ਗਏ ਹੋ ਤਲੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਦਾ ਬਟਨ ਦਬਾ ਦਿਓ, ਸਾਡੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦਾ ਸੱਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭਦਾ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। यानी कि नीचे सब्सक्राइब वाले बटन को दबा दो यार, हमारी आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। It means push the subscribe button and you will get notified when we will upload anything. Baseus का बजटेड हेडफोन है भाई, लगता है धमाका होने वाला है। बेसूस और बजटेड जी 5000 से नीचे की रेंज में baseus WM01, क्या लगता है value for money होगा? चेक करते हैं। अच्छा एक बात मैं बता दूं, जितनी भी डिवाइसेस के रिव्यूज़ मैं लेके आता हूँ, कम अज़ कम डिवाइस को एक हफ्ता यूज़ करने के बाद रिव्यूज़ लेके आता हूँ, क्योंकि डब्बे पे लिखे हुए स्पेसिफिकेशन नहीं बताने भाई, जो लिखा है वो है भी या नहीं ये भी तो पता चलना चाहिए ना, है? तो अनबॉक्सिंग करने का तो फ़ायदा है नहीं, अनबॉक्सिंग तो हम वैसे बाद में भी दिखा सकते हैं यार। भाई एग्जैक्टली प्राइस टैग तो मैं आपको बता नहीं सकता। इस टाइम पाकिस्तान में रुपए की वैसे ही वो हालत है, हर दिन रुपया डॉलर के अगेंस्ट 2 3 4 5 10 रुपये गिर रहा है, तो कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन एट द स्पॉट जब डॉलर का रेट 270 समथिंग है, तो ये डिवाइस आपको 4300 से लेके 4800 रुपये तक मार्केट के अंदर अवेलेबल है। आ, कल की क्या प्राइस होगी कुछ कहा नहीं जा सकता। इस बजट में हम अभी हमारे पास कुछ ऑप्शंस और भी अवेलेबल हैं। बेसूस का नाम सुनकर हमारा सबसे ज़्यादा ट्रस्ट बिल्ड हो जाता है। जो चीज़ें बेसूस मेंशन करता है ये समझा जाता है कि दैट इज़ कि वो वाकई होता है, आ, खाली लिख नहीं दिया जाता, झूठ नहीं लिख दिया जाता, जिस तरह बाकी बहुत से ब्रांड्स करते हैं यार। 7 दिन के पर्सनल यूजेज के बाद पर्सनल रिव्यू देने जा रहा हूँ डिवाइस स्पेसिफिकेशन से हट के, लेकिन उससे पहले डिवाइस की स्पेसिफिकेशन बताना भी तो ज़रूरी है। अच्छा जी, फर्स्ट ऑफ ऑल तो बॉक्स देखें। बॉक्स तो बहुत ही मज़ेदार बनाया, बहुत ही ज़बरदस्त। अच्छा, इनॉक मेंशन करता है जी ये ट्रू वायरलेस earphone है। सबसे पहले लिखी हुई स्पेसिफिकेशन से गुजर तो जाएं यार, आखिर लिखा क्या है उन्होंने, क्लेम क्या कर रही है कंपनी के, भाई मैंने क्या बनाया है, तो ये हम देखते हैं। ये देखिएगा। अच्छा, सबसे पहले इसके अंदर जो मटेरियल यूज़ किया गया, कंपनी क्लेम करती है ABS मटेरियल है। ब्लूटूथ का वर्जन वो 5.2 और चार्जिंग टाइम 22 टू 25 आवर्स क्लेम कर रही है। 40 mAh की कैपेसिटी है ईयरबड्स की इनर, और 300 mAh की कैपेसिटी है चार्जिंग केस की, ठीक है। तो अगर ये रियल है तो इट्स मीन्स कि आप 4 से 5 घंटे इजीली म्यूज़िक फुल वॉल्यूम के साथ सुन सकते हैं सिंपल ईयरबड्स में, और उनको 3 से 4 दफ़ा चार्ज कर सकते हैं, यानी चौबीस घंटे तक आप इसको कंटिन्यूसली यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी नॉर्मल यूजेज है तो ये 7 टू 10 डेज़ आपके इजीली वन चार्ज के साथ चल जाएंगे।
अच्छा, कंपनी क्लेम करती है जी 1.5 आवर इसकी चार्जिंग टाइम है, पोर्ट सी के साथ है। दैट्स नॉट गुड, क्योंकि अब तो फास्ट चार्जिंग यार, आ, ये 300 मेगा एम्पेयर पे 5 वोल्ट पे चार्ज कर रहा है, बहुत स्लो। डेढ़ घंटा अगर आप ईयरबड्स को चार्जिंग पे लगा दोगे, इसी की रेंज के अंदर डिफरेंट ईयरबड्स अवेलेबल हैं जो 15 से 20 मिनट के अंदर चार्ज हो जाते हैं, तो डेढ़ घंटा आप चार्जिंग पे लगा के रख दोगे, मीन्स मज़ा नहीं आया। अच्छा, दूसरी तरफ कंपनी लिख रही है जी mini in ear comfortable design है इसका, और बेसूस का dual channel connection, low latency, low latency है तो ये झूठी, यूज़ कर चुका हूँ ना यार। <laughs> आ, लेकिन बाकी बैटरी टाइमिंग और बाकी तमाम हवालों से डिवाइस अच्छी डिवाइस है। आ, सबसे पहले हम डिवाइस को देख लेते हैं। खुल जा सिम सिम, खुल जा सिम सिम, खुल ही नहीं रहा यार। लें जी, सबसे पहले ये तो मुझे ऐसे लग रहा है जैसे टक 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 टक, वो डब्बी नहीं होती, क्या कहते हैं उसकी यार, ये तो सिगरेट की डब्बी वाली फील दे रहा है रियली। टक टक, यार ये तो सिगरेट की डब्बी वाली फील है, सीरियसली, मजाक नहीं कर रहा। <laughs> अच्छा देखें जी, बहुत ही प्यारा सा ये ढोल टाइप का बना दिया यार, ऐसे बना दिया जैसे ये ज्वेलरी बॉक्स है यार, या रिंग वाला बॉक्स है। बहरहाल बनाने वालों की मर्ज़ी, नई शेप दे दी है, हम क्या कर सकते हैं। बहरहाल पॉकेट में रखने के लिए थोड़ा सा शेप देखने में थोड़ी सी वियर्ड लगती है, है खूबसूरत है लेकिन थोड़ी सी वियर्ड लगती है यार। ज्वेलरी बॉक्स टाइप बनाया जिसमें आप रिंग वगैरह रख सकते हैं। मैग्नेट इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, चेक करते हैं। गिर बिल्कुल भी नहीं रहा, चेक करते हैं, गिर तो बिल्कुल भी नहीं रहा। थोड़ा ज़ोर से ट्राई करते हैं यार, गिर जो गिर जो गिर जो, ओ एंड पे गिर ही गया यार। <laughs> लेकिन इतनी ज़ोर से, इतनी ज़ोर से गिराओगे तो नहीं ना यार। बारह चलो देखते हैं। ये जनाब हमारे पास इंतहाई डिसेंट सा, ये देखिए कानों में लगा के देखते हैं यार, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का फिट इन होता है ये कानों के अंदर और बड़ी इजी सी फील देता है। मतलब इसका, इसकी शेप इस तरह की बनाई गई है कि ये बड़ी रिलैक्सेशन और आपको बाहर की साउंड, अब मुझे बाहर की साउंड नहीं आ रही, मीन्स ठीक है, दैट्स गुड। और इनर साइड से ये डिज़ाइन है भाई। अब हम बात कर लेते हैं इसकी बैटरी की। चार्जिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, ठीक है, और इस ईयरफोन को मैंने यूज़ किया है सात दिन तो अब इसलिए बताऊँ कनेक्टिविटी में थोड़ा सा टाइम लेता है। जब आप फर्स्ट टाइम कनेक्टिविटी करते हैं तब तो इजीली हो जाती है, लेकिन जब बाद में आप इसको बॉक्स ओपन करके हेडफोन निकालते हैं, या तो पता नहीं मोबाइल भूल जाता है कि यार उसने कनेक्ट करना है इसके साथ, या ये प्रॉपर तरीके से कनेक्टिविटी नहीं दे रही होती। हाँ गेमिंग वगैरह के अंदर मैंने नहीं इसको चेक किया कि गेमिंग वगैरह के अंदर मैं इसको चेक करके इसकी लेटेंसी रेट चेक कर सकूँ, वो मुझे नहीं पता, लेकिन कनेक्टिविटी टाइम इसका बहुत ज़्यादा है। ये कनेक्ट होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। वैसे मुझे टिक टिक करने में बड़ा मज़ा आ रहा है यार, सीरियसली ये फील मज़े किया। अच्छा, जो बॉक्स का नीचे वाला हिस्सा है ना, जो इन्होंने नीचे वाले इसके बॉक्स का बनाया, ये बड़ा प्रीमियम सा है, ये बड़ा मतलब आपने कोई चीज़ उठाई है, लेकिन ऊपर वाला कवर बिल्कुल एक प्लास्टिक का बिल्कुल सिंपल सा कवर बनाया है, हल्के प्लास्टिक का फील हो रहा है, बिल्कुल वो मज़ा नहीं दे रहा, एक हैवी वाली फील नहीं दे रहा, ठीक है। सी टाइप पोर्ट है, ये देखिए, और बहुत ही ये इसका ग्रेसफुल सा डिज़ाइन है, ये चारों तरफ से ना बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इसका डिज़ाइन है। नीचे से देखें, वाह, ऐसे रखते हैं, ये चेक करो, ये चेक करो, चटनी का बाउल लग रहा है ना <laughs> ये चेक करो, चटनी का बाउल लग रहा है यार। बहरहाल अच्छा, बॉक्स के अंदर देखते हैं क्या क्या है। आ, ये हमारे पास बॉक्स आ गया, ठीक है। बॉक्स के अंदर ये हमारे पास एक केबल आ गई, A to C, A to C हमारे पास एक केबल आ जाती है। और नीचे देख लेते हैं, ये एक आ गया नीचे, इसमें इनकी हेल्प बुक होगी। अच्छा, ये इसका वारंटी कार्ड है, लेकिन ये पाकिस्तान के अंदर इसकी वारंटी क्लेम नहीं की जा सकती। ये स्माइलीज, ये baseus की स्माइलीज baseus के तमाम प्रोडक्ट के अंदर प्रोडक्ट्स के अंदर ये लाजमी होती हैं स्माइलीज। ये स्टिकर हैं, इनको आप ओपन करके पेस्ट कर सकते हैं। और ये साथ हेल्प बुक आ गई जो वन साइडेड चाइनीज़ के अंदर है और ऑन द अदर साइड ये इंग्लिश के अंदर है। और इसमें इसके टच बटन सेंसर के बारे में भी एक्सप्लेन किया गया है, ये आप देख सकते हैं। इसके मोड्स आप चेंज कर सकते हैं, म्यूज़िक मोड, डबल क्लिक के साथ आप सॉन्ग को प्ले पॉज कर सकते हैं। और अगर लॉन्ग प्रेस करेंगे आप 1.5 सेकंड के लिए राइट वाले ईयरफोन को तो नेक्स्ट सॉन्ग प्ले हो जाएगा, और अगर लेफ़्ट वाले को लॉन्ग प्रेस करेंगे 1.5 सेकंड के लिए तो प्रीवियस सॉन्ग प्ले हो जाएगा, ठीक है। और वॉइस असिस्टेंट के लिए आपने ट्रिपल क्लिक करना है लेफ़्ट या राइट किसी में से, किसी भी ईयरफोन को, ठीक है। बाकी आप कॉल आंसर कर सकते हैं, हैंग कर सकते हैं। रिजेक्ट करने के लिए आप जो है 1.5 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे राइट या लेफ़्ट को। तो ये इसके टच सेंसर हैं। अच्छा, इसके टच सेंसर बड़े ज़बरदस्त हैं। मतलब ये नहीं है कि टच को हल्का सा, मतलब जो पुराने हेडफोन्स थे इस रेंज के अंदर, उसमें ये था कि अगर टच आपका हल्का सा हाथ भी लग जाता है या आप अगर बेड के ऊपर लेटे हुए उसको यूज़ कर रहे हैं तो वो वैसे ही टच होता रहता था। तो इसमें ये नहीं है, प्रॉपर हैंड फील के साथ आप टच करेंगे तो इसका टच बड़ा ज़बरदस्त तरीके से काम करता है। ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ है इसके अंदर। एक तो इसके अंदर बेस बहुत कम है, बेस नहीं है इसकी साउंड के अंदर, बिल्कुल हल्की सी है, बिल्कुल आप ये भी नहीं कह सकते कि नहीं है। जिस तरह जैबरा वगैरह के हेडफोन में बिल्कुल बेस है ही नहीं, they are calling headphones, तो बेस है सही, लेकिन बिल्कुल आप उसको फिफ्टीन परसेंट समझ सकते हैं, ठीक है। तो जो ipods के कॉपीज़ आ रही हैं या इंटरलिंक के नाम से और डिफरेंट आपको ऑडियानिक और इस तरह के ब्रांड्स मिल रहे हैं, तो उसकी साउंड में अच्छी बेस और अच्छा एक स्टीरियो। अच्छा, ये क्लेम कर रहे हैं कि ये स्टीरियो हेडफोन है, आ, लेकिन इसकी आवाज़ को सुनते हुए अगर आप मीन्स के कोई दस परसेंट आपको स्टीरियो फील आती है, अदरवाइज़ आपको ऐसी फील आती है कि आप मोनो ऑडियो सुन रहे हैं। इस रेंज के अंदर डिफरेंट जो हैंड फ्रीज हमारे पास अवेलेबल है उनका हम रिव्यू करेंगे अलहदा से वीडियो में सबका कि इनका आपस में क्या डिफरेंस है। बैटरी टाइमिंग अच्छी है, माइक्रोफोन की क्वालिटी अच्छी है, लेकिन ये है कि नॉइस के अंदर इसका बिल्कुल भी नॉइस कैंसलेशन नहीं है। और दो चीज़ें जो मुझे इसमें बहुत ज़्यादा मिसिंग लगी और नेगेटिव लगी, एक तो इसमें नॉइस कैंसलेशन नहीं है और दूसरा इसमें वाटर प्रूफ, वाटर रेजिस्टेंस कुछ भी नहीं है यार, मेंशन तो कुछ नहीं किया हुआ, तो अब इसलिए फिर हमने चेक भी नहीं किया। एक चीज़ अगर होती तो मेंशन ज़रूर होती, इन्होंने ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया। तो इसी रेंज के अंदर अगर हम Oppo को देखते हैं तो वो वाटर प्रूफिंग के साथ भी दे रहा है और उसमें नॉइस भी थोड़ी बहुत हो जाती है। अगर आप प्रॉपर नॉइस कैंसलेशन के लिए जाएंगे तो फिर आपको थोड़ा सा बजट अपना इंक्रीज़ करना पड़ेगा। टिक टिक का मज़ा आता है यार, सीरियसली। एक हफ्ते के यूज़ के बाद मैं आपको ये रिव्यू दे रहा हूँ। मेरे ख्याल से ये इस बजट में एक अच्छा हैंड फ्री नहीं है। हाँ, अच्छी कंपनी है, अगर आप नॉर्मल साउंड क्वालिटी के साथ इसको सुनना चाहते हैं यार ठीक है, एक नॉर्मल सा हैंड फ्री होना चाहिए, बैटरी टाइमिंग अच्छी होनी चाहिए, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, लॉन्ग लास्टिंग होना चाहिए, आप ज़्यादा शोर में भी नहीं रहते, ज़्यादा घर के अंदर रहते हैं, then it's good. लेकिन अगर आप शोर में रहते हैं, अगर आप जाते हुए ड्राइव करते हुए साइड मिरर ओपन करें और माइक के अंदर तूफ़ान आ जाए तो that's not a good, I don't recommend you, मैं आपको रिकमेंड नहीं करता ये uh, इस प्राइस रेंज के अंदर। uh, कुछ एक रिव्यू करूँगा मैं uh, दो तीन डिवाइसेस का और तो मैं आपको मशवरा दूंगा, uh, लाजमी आपको मैं uh, बताऊंगा कि आपको कौन सा लेना चाहिए। लेकिन फिर भी बैटरी टाइमिंग के हिसाब से इसके baseus ब्रांड नेम के हिसाब से अगर आप बाय करना चाहते हैं तो कर लें यार, आ, लेकिन दो तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा नेगेटिव है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया कर दो यार, कोई दुश्मनी है। वीडियो पसंद आई है लाइक तो कर दो। अगर आपने ये डिवाइस यूज़ किया तो आप अपना रिव्यू भी बताओ कि आपका इसके साथ एक्सपीरियंस कैसा रहा है। लाइक का बटन आपका इंतज़ार कर रहा है, दबा दो यार, इतनी तो अच्छी लगी ही होगी। कुछ कहना चाहते हैं यार? कमेंट का सेक्शन आपके लिए, नीचे बोलें। इसी के साथ आपसे इजाज़त, हंसते बसते रहें, आबाद रहें, अल्लाह हाफ़िज़।